एक वालियर से खबर हूँ जहाँ पर कच्रा क्रेक्शन स्पॉट पर लगी आग फायर विगेट की गाडिया मौके पर पहुंची है आग पर काबु पानी की कोशिश जारी है लक्ष्बी गंग मैं चम चान खाट के पास का ये कच्रा कनेक्शन स्पॉट है आग पर काबू पाने की कोशिश लगाता जारी है पता नहीं चर्पाय कि आखिर आग किस वज़े से लगी है फिलाल तस्पीर हम आपको दिखा रहे हैं पूरा इलाका देखे किस तरीके से थुहाद हुआ हुआ है आग पर काबू पाने की कोशिश लगाता जारी है लेकिन इस आग की ख़वर से पूरी इलाके में अफरत अफरी का माहौल देव श्रीमाली पर जुड़े वे हैं देव जी कब की पूरी घटा है और फिलाल क्या फाइर बिगेट की टीम ने आग पर काबू पाया है पूरा देखिए ये गटना है देर रात की और अचानक ये जो डंपिंग सेंटर होते हैं वालियर में जो में जो केदार को जो स्ट्रेसिंग सेंटर वो बंद पड़ा हुआ है तो इसके कारण ये सहर के अंदर तीन चार नगर निगम ने इस तरह के कच्रा कलेक्शन सेंटर बनाए और यहां से फिर कच्रा उठके बाहर जाता है ये लच्वी गंज लाके की घटना है लच्वी गंज संशान गाट के पास में जो बुद्दा पार्क है उसके पीछे कच्रा कलेक्शन सेंटर है वहां रात को लगब ग्यारा दसवजे के आसपास लोगों ने पहले दुआ दे दीरे दीरे करके दुआ निकल रहा है आग जल रही है लेकिन जो खत्रा था वो टल गया है क्योंकि इस घटना इस तल के आसपास बड़ी संख्या में आवादी रहती है तो लोगों को डर था कि आगे न पहले पहल जाए आवादी वाले लाके में ना चला जाए तो इसलिए रात को लगवक दो बजे तक फायर मुगेट की गारी आग बजाती रही और फिलाल आग पर काबू पा लिया गया है चलिए यह राहत की बात है कि आग पर काबू पा लिया गया है कोई नुकसान नहीं हुआ है कोई जन्हानी नहीं हुई है फिलाल वस्तार से जान कानी देन आपका शुक्रिया